एक बार रमेश नाम का एक आदमी अपनी दूसरी पत्नी सरला और दो बेटियाँ रानी और रेखा के साथ रहा करता था। उसकी दूसरी पत्नी सरला बहुत ही क्रूर थी और वो रानी और रेखा दोनों को मारती पीटती और उनको खाना भी नहीं देती थी। अरे ओ महारानियों, सुबह से तुम्हारा काम खत्म नहीं हुआ क्या? ज़िंदगी भर यही काम करना है। चलो जल्दी से इसे खत्म करो और कपड़े धो दो। इतना खाती हैं और जरा सा काम इनसे नहीं होता। मौका मिल जाए तो मुझे भी नमक लगाकर खा जाए भुक्कड़ कहीं की। सरला की इस बात पर रानी को गुस्सा आ जाता है। माँ, अगर आप हमसे ऐसे ही बात करोगी तो हम पिताजी से आपकी शिकायत करेंगे। <laughs> पिताजी से शिकायत करेंगे। तेरा बाप मेरा उखाड़ क्या लेगा? वैसे भी किसी चूहे से कम नहीं है। फिर रानी और रेखा अपने कमरे में चली जाती हैं। आज हमारी माँ ज़िंदा होती तो हमारे साथ ऐसा जानवरों जैसा सलूक ना होता। माँ, तुम कहाँ हो माँ? हम्म इन दोनों बहनों के पर निकल आए हैं। इनका कुछ तो करना पड़ेगा। आज ही अपनी माँ को बुलाती हूँ, फिर इन्हें सबक सिखाती हूँ। अगले दिन सरला के बुलाने पर उसकी माँ सरला के घर आती है और सरला उसे सारी बात बताती है। बेटा सरला, ये तो किसी विद्रोह की खुशबू आ रही है। अगर अभी इन्हें ठीक नहीं किया तो ये कल तेरे सर पर बैठेंगी और तुझे नौकरानी बना देंगी। तभी सरला की माँ सरला को एक योजना बताती है। योजना के अनुसार जब रानी और रेखा रो रही होती हैं तो सरला रानी को उठाकर घर के पीछे वाले बगीचे में ले जाती है कि तभी अचानक रानी की आँख खुल जाती है। माँ, तुम मुझे यहाँ क्यों ले आई हो और नानी जी यहाँ क्या कर रही हैं? हा हा हा, आज तुझे सबक सिखाना है। बहुत मुँह चलाती है ना, मेरी बेटी से बहस करेगी। हम्म हा हा हा। ऐसा कहकर सरला की माँ रानी को मारने लगती है। माँ, मुझे माफ कर दो माँ, मैं आज के बाद आपसे कभी बहस नहीं करूँगी। माँ, नानी को रोको, मैं मर जाऊँगी। मैं आज के बाद कभी बहस नहीं करूँगी माँ। हा हा हा, मजा आ गया। मम्मी, इसे और थोड़ी देर ऐसे ही सबक सिखाओ, दिमाग ठिकाने पर आ जाएगा थोड़ी देर में। कि तभी अचानक रानी की मौत हो जाती है और सरला और उसकी माँ रानी की लाश को वहीं जमीन में दफना देते हैं। अरे अरे माँ, ये लड़की तो मर गई, अब क्या होगा? हाँ हाँ, तुझे बचाना है तो बचा ले, सही है, जो मर गई वैसे भी बस जीना हराम कर रखा था तुम्हारा इसने। मर गई तो मर जाने दे, वैसे भी तेरा एक दुश्मन ही तो कम हो रहा है। इधर सरला और उसकी माँ वहाँ से चली जाती हैं और अगली सुबह उधर रेखा रानी को अपने पास ना पाकर रेखा रोते हुए अपने पिता रमेश के पास जाती है। पिताजी, रानी दीदी कल से लापता है, पता नहीं कहाँ चली गई है। ठीक है बेटी, मैं अभी देखता हूँ कहाँ है वो, तुम परेशान मत हो।
तभी सरला और उसकी माँ वहाँ आ जाते हैं। इन लड़कियों के तमाशे से तो मैं तंग आ गई हूँ। जब देखो नया ड्रामा, चलो जाकर अपना काम करो, बहानेबाज कहीं की। उधर रात तक भी रानी को अपने पास ना पाकर रेखा रोने लगती है। रानी दीदी, तुम कहाँ चली गई? माँ पहले चली गई और अब आप भी चली गई मुझे छोड़कर। पापा तो पहले से ही नहीं माँ के गुलाम हैं। आप कहाँ हो रानी दीदी? आपके अलावा कोई भी नहीं है यहाँ मेरा। तुम आ जाओ दीदी, कहाँ गई हो आप? आ जाओ। तभी रानी की आत्मा चुड़ैल के रूप में रेखा के सामने आ जाती है और रानी की आत्मा को देखकर रेखा डर जाती है। आप कौन हो और मेरे कमरे में कैसे आ गई? बहन, मैं तेरी बहन रानी हूँ। नहीं नहीं, तुम मेरी बहन नहीं हो सकती। मेरी बहन तो मुझसे कितना प्यार करती है, वो मुझे ऐसे छोड़कर नहीं जा सकती। आप कोई और हो। नहीं, मैं तेरी प्यारी बहन रानी हूँ। इस सरला और उसकी माँ ने उस रात मुझे मिलकर मार डाला। फिर उस रात हुई घटना के बारे में रेखा को सब कुछ बताती है, जिसे सुनकर, दीदी, इन्होंने तुम्हारे साथ ठीक नहीं किया, तुम इन दोनों को मत छोड़ना, जान से मार देना दोनों को। मारने को तो मैं इन्हें एक सेकंड में मार दूं, लेकिन मैं इन्हें इतनी जल्दी नहीं मारूंगी, इन्हें तड़पा तड़पा कर मारूंगी। बस तुम मेरी बात ध्यान से सुनो। फिर चुड़ैल रेखा को सारी योजना समझाती है और अगली सुबह रेखा घर का काम कर रही होती है कि तभी सरला की माँ वहाँ आती है। अरे क्या हुआ महारानी, आ जाएगी तेरी बहन, चल अब जल्दी से घर के काम खत्म कर। कर तो रही हूँ, अब क्या मैं मशीन बन जाऊँ? रेखा की बात सुनकर सरला की माँ को गुस्सा आ जाता है और जैसे ही वो रेखा को मारने के लिए आगे बढ़ती है कि चुड़ैल वहां आ जाती है और सरला की माँ को अड़ंगी लगा देती है और सरला की माँ जमीन पर गिर जाती है। अरे मेरी कमर, हाय हाय मेरी तो कमर ही टूट गई, ये मैं कैसे गिर गई, मेरी कमर, ये सब तेरी वजह से हुआ है लड़की, तुझे मैं नहीं छोड़ूंगी। तभी सरला वहां आ जाती है। अरे माँ, तुम कैसे गिर गई, चलो मेरे साथ अपने कमरे में आराम करना। फिर सरला अपनी माँ को कमरे में ले जाती है। उधर रात में रेखा चुड़ैल से बातें करती है। <laughs> दीदी क्या सबक सिखाया आपने, मजा आ गया। <laughs> मुझे ऐसे देखकर कितनी खुशी मिलती है बहन, मैं तुम्हें बता नहीं सकती। लेकिन अब तुम्हें मजबूत होना होगा, क्योंकि एक ना एक दिन तो मुझे तुम्हें छोड़कर जाना ही होगा। नहीं नहीं, मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी बहन। पहले माँ चली गई और अब तुम भी चली जाओगी। अगली सुबह सरला रेखा को अपने पास बुलाती है। सच सच बता रेखा, मेरी माँ नीचे कैसे गिरी और कल रात तेरे कमरे में आवाजें भी आ रही थी, किससे बातें कर रही थी तू, क्या चल रहा है इस घर में?
रेखा सरला की बात का जवाब नहीं देती और वहाँ से चली जाती है। उसी रात चुड़ैल सरला की माँ के कमरे में आती है और उसे उठाकर घर के पीछे वाले बगीचे में ले जाती है।
<laughs> और कमर में अभी भी दर्द हो रहा है? हम्म, दर्द तो है, लेकिन तुम हो कौन और मुझे यहाँ क्यों लेकर आई हो? क्या नानी, मुझे नहीं पहचाना? मैं रानी। <laughs> नहीं नहीं, तुम ज़िंदा कैसे हो गई? ऐसा नहीं हो सकता, तुम झूठ बोल रही हो। <laughs> मैं चुड़ैल हूँ, इंसान नहीं जो झूठ बोलूँ। चलो वैसे भी तुम्हारा टाइम खत्म हो चुका है।
इतना कहकर चुड़ैल सरला की माँ को मार देती है और वहीं ज़मीन में दबा देती है। अगले दिन अपनी माँ को घर में ना पाकर सरला आग बबूला हो जाती है और रेखा से बोलती है,
सच सच बोल रेखा, मेरी माँ कहाँ है? मैं जानती हूँ कि तुझे पता है मेरी माँ कहाँ है। जल्दी बता, नहीं तो मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगी।
अरे सरला, तुम ये क्या कर रही हो? भला इस बच्ची को क्या पता कि तुम्हारी माँ कहाँ गई? अरे तुम चुप रहो जरा, इसके कमरे से हंसने की आवाज़ें आ रही थी कल रात को, और कल रात से ही मेरी माँ गायब है, इसे सब पता है, मैं इसका टैटुआ दबा दूँगी। जैसे ही सरला रेखा को मारने के लिए आगे बढ़ती है, तभी चुड़ैल कमरे में आ जाती है।
<laughs> चुड़ैल तो मैं हूँ माँ, तुम चुड़ैलों वाली हरकतें क्यों कर रही हो? <laughs> और रही रेखा को मारने की बात, तो मैं तुम्हें अभी मार दूँगी। कौन? कौन हो तुम? तुम्हारी आवाज़ रानी जैसी लग रही है। <laughs> सही कहा माँ, मैं रानी ही हूँ, जिसे तुमने अपनी माँ के साथ मिलकर घर के पीछे मारकर दबा दिया था।
इतना कहकर चुड़ैल सरला को उठाकर घर के पीछे ले जाती है और उसे दबाने के लिए गड्ढा खोदने लगती है।
दीदी छोड़ दो इसे, जैसी भी है हमारी माँ ही है।
लेकिन चुड़ैल रेखा की एक नहीं सुनती और सरला को मारकर वहीं दबा देती है।
बेटी, बेटी मुझे माफ कर दो, मैं अब रेखा का पूरा ख्याल रखूंगा।
तभी चुड़ैल वहां से मुक्त होकर चली जाती है।